उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में एक मालगाड़ी के पटरी से उतरने की घटना ने राजनीतिक बहस छेड़ दी है। रविवार को हुई इस घटना के बाद कांग्रेस पार्टी और भारतीय रेलवे के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया। दरअसल मालगाड़ी के डिरेल होने के कांग्रेस के दावे को भारतीय रेलवे ने खारिज कर दिया है। भारतीय रेलवे ने रविवार को उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में एक मालगाड़ी के डिरेल होने के कांग्रेस के दावे को खारिज करते हुए स्पष्टीकरण दिया कि वीडियो में दिखाया गया लोकोमोटिव और रेलवे ट्रैक भारतीय रेलवे के बुनियादी ढांचे का हिस्सा नहीं है। कांग्रेस ने क्या दावा किया था, जरा ये भी देखिए। दरअसल कांग्रेस ने अपने एक्स हैंडल पर पटरी से उतरी मालगाड़ी का एक वीडियो पोस्ट किया था और केंद्रीय रेल मंत्री ashwini vaishnaw पर हमला करते हुए लिखा, रेल मंत्री यूपी के सोनभद्र में एक मालगाड़ी पटरी से उतर गई, इसे भी छोटी घटनाओं में शामिल कर लीजिए। जिस पर रेल मंत्रालय का जवाब आया। कांग्रेस के दावों का खारिज करते हुए रेल मंत्रालय ने भी एक्स पर लिखा, सर, लोकोमोटिव भारतीय रेलवे का नहीं है, ट्रैक भारतीय रेलवे के बुनियादी ढांचे का हिस्सा नहीं है और वैगन भी भारतीय रेलवे के स्वामित्व में नहीं है। कांग्रेस और रेलवे के बीच जारी इस जुबानी जंग ने भाजपा नेताओं को भी आकर्षित किया। बीजेपी आईटी सेल के प्रमुख अमित मालवीय ने एक्स पर लिखा, रेल मंत्रालय का आधिकारिक हैंडल कांग्रेस के तथ्य की जांच करता है। यह एक नया निचला स्तर होना चाहिए, लेकिन तीसरी बार असफल राहुल गांधी के तहत कोई भी निचला स्तर पर्याप्त नहीं है। अब पूरा मामला क्या है ये भी आपको बता देते हैं। दरअसल सोनभद्र में एक बिजली संयंत्र द्वारा बनाए गए रेल ट्रैक पर एक निजी मालगाड़ी के दो वैगन और लोकोमोटिव पटरी से उतर गए। सुबह करीब साढ़े ग्यारह बजे शक्तिनगर इलाके में हुई इस घटना में कोई घायल नहीं हुआ। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अधिकारियों ने बताया कि ट्रेन खड़िया में नॉर्दर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड से अनपरा बिजली संयंत्र तक कोयला लेकर जा रही थी। रेलवे ने इस पर स्पष्ट किया कि ट्रैक, वैगन और लोकोमोटिव पावर प्लॉट के थे।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.